Hi guys, welcome to ITI teaching. ITI teaching के यूट्यूब चैनल पर आज हम जानेंगे मेजरमेंट एंड मेजरिंग टूल, यानी माप और माप के औजार। हमने आपको सेफ्टी एंड प्रिकॉशन के फोर लेक्चर में स्टेप बाय स्टेप करके उस चैप्टर को क्लियर किया था। आज हम न्यू चैप्टर में जानेंगे मेजरमेंट एंड मेजरिंग टूल, यानी मेजर यानी माप और मेजरिंग यानी उसके मापने वाले औजार क्या क्या होते हैं। चलिए एक एक करके जानते हैं। पहले उसके बारे में जानते हैं कि माप हमारे लिए कितना ज़रूरी है, कि माप से हम कैसे समझते हैं माप को मापना और माप के इंस्ट्रूमेंट के बारे में एक एक करके हम लोग जानेंगे कि माप होता क्या है। जैसे आप लोग अगर मान लीजिए ये जानिए डियर फ्रेंड्स कि आप अगर खुद का, अगर जैसे आप अपने जीवन में अगर मान लीजिए कोई आपको अब जो डेली दिनचर्या में मान लीजिए आप अगर एक कपड़े सिलाने जा रहे हैं तो कपड़े सिलाने जा रहे हैं तो उसमें होता क्या है कि जैसे आप कपड़े सिलाने के लिए टेलर के पास यानी दर्जी के पास जाते हैं तो वो क्या करता है, कपड़े के अनुसार पहले हमारे शरीर का माप लेता है और माप के अनुसार आपके कपड़े को बनाता है। तो क्या करता है, डिपेंड करता है माप, यानी माप को लेकर वो कैसे वो आकार में आपके कपड़े को बना देता है। ठीक उसी प्रकार होता क्या है, अब मेजरमेंट और मेजरिंग टूल को हम समझते हैं। पहले हम उसके इंट्रोडक्शन जानते हैं मेजर के बारे में। ठीक उसी प्रकार होता क्या है डियर फ्रेंड्स कि इंजीनियरिंग क्षेत्र में, वर्कशॉप में, कार्यशाला में जब हम जॉब या कार्य की माप जानना अति आवश्यक है, जिससे क्या करते हैं कारीगर या ट्रेनिंग अपनी कार्य कुशलता के अनुसार जॉब का सही माप के अनुसार हम औजार का प्रयोग करके जॉब को सही आकार और साइज में बनाते हैं। तो यही है माप और मेजरमेंट का डिफिनेशन। तो ये हो गया आपका माप, यानी कि जैसे हम जिस जॉब का जिस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा यानी हम मेजर कर रहे हैं, यानी जो माप है उसको हम क्या करते हैं, मेजर करते हैं। और जो इंस्ट्रूमेंट के द्वारा जैसे हम जो माप मापना है जिसके द्वारा हमको साइज का पता चलता है, जिस आकार में हम बनाते हैं, जिस इंस्ट्रूमेंट से हम मेजर करते हैं उसे हम मेजरिंग टूल कहते हैं। माप क्या होता है डियर फ्रेंड्स, माप वो वो चीज़ है जैसे आपको हमने अभी बताया, फॉर एग्जांपल दिया था कि माप के लिए क्या करेंगे, किसी जॉब को क्या करेंगे, पहले हम मापेंगे और मापेंगे यानी उसका आकार में, फिर उस आकार में हम उसको ढाल के बनाएंगे। तो ये क्या हुआ, उसका साइज हो गया। और साइज और आकार में जो बनाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, मेजरमेंट कहते हैं। ठीक डियर फ्रेंड्स, ना क्लियर हुआ होगा। चलिए आगे देखते हैं आपको टाइप्स ऑफ मेजरमेंट यानी टाइप्स ऑफ मेजरमेंट यानी माप के प्रकार के बारे में जानते हैं कि माप का प्रकार होता क्या है, कितने प्रकार से हम माप ले सकते हैं, यानी कि उसके टाइप्स हैं। टाइप्स में चार टाइप के होते हैं। आपका हो गया लीनियर मेजरमेंट यानी लंबाई वाले माप, दूसरा हो गया एंगुलर मेजरमेंट यानी कि कोणीय माप, और तीसरा हो गया रेडियल मेजरमेंट यानी कि जो टेढ़े मेढ़े माप होते हैं उसको कैसे लेते हैं, और चौथा हो गया फ्लैट सरफेस मेजरमेंट यानी कि समतल सतह यानी प्लेन सतह को कैसे माप माप सकते हैं। तो चलिए डियर फ्रेंड्स एक एक करके समझ लेते हैं कि इन माप के द्वारा हम क्या करते हैं, कौन से माप में क्या यूज करते हैं इंस्ट्रूमेंट और कैसे क्या होता है। तो पहले हम समझेंगे, आपको बताएंगे लीनियर मेजरमेंट के बारे में। लीनियर मेजरमेंट होता क्या है। जैसे लीनियर मेजरमेंट का मतलब है लंबाई वाले माप। आप लोग देख रहे होंगे लंबाई वाले माप, जो जाब के वो माप जिनकी लंबाई, चौड़ाई, मोटाई, व्यास आदि सीधी रेखा में क्या करते हैं डियर फ्रेंड, सीधी रेखा में मापते हैं, उसे हम लीनियर मेजरमेंट कहते हैं। इस माप को मापने के लिए प्रायः steel rule, vernier caliper, micrometer आदि का प्रयोग करते हैं। अब समझने वाली डियर फ्रेंड्स ये बात है, आपको मैं समझा दूं। जैसे आप लीनियर मेजरमेंट का मतलब ये है, आप लोग देख रहे हैं, जैसे एक माप को हम क्या करेंगे, यहाँ से और इस दूरी से इस दूरी तक हम अगर मापते हैं तो ये आपका ये लीनियर मेजरमेंट हो गया। जैसे सपोर्ट that अगर कोई माप है तो इसको माप लिया, अगर ये इस दूरी को इस दूरी से यहाँ तक माप लिया तो ये आपका होगा डियर फ्रेंड्स लीनियर मेजरमेंट। जैसे सपोर्ट दैट कोई भी माप सकते हैं, यानी ए माप को क्या करेंगे, इक्वल इसके है, ए माप इसको इक्वल इसके है, ए माप इक्वल इसके है। तो डियर फ्रेंड्स क्या होगा कि लीनियर मेजरमेंट जो लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और हम व्यास में, जैसे अगर आप गोल सरफेस है, सपोर्ट that अगर आप मान लीजिए गोल सरफेस है, गोल सरफेस को क्या करेंगे, कोई सिलिंड्रिकल जाब है तो इसको भी तो क्या करेंगे हम लीनियर के तरीके से तो माप सकते हैं, और इस भाग को भी हम माप सकते हैं डियर फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे होंगे। तो ये है मेरा एग्जाम्पल समझाने का मेथड। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा लीनियर मेजरमेंट होता क्या है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं एंगुलर मेजरमेंट यानी कोणीय माप। कोणीय माप किसे करते हैं इसके बारे में जानते हैं। जो कोणीय माप यानी कि जो दो सतह यानी जो जो दो सतह जो होती है, जो दो रेखाओं को आपस में क्रॉस करके जो कोण बनाता है उसे हम एंगुलर मेजरमेंट करते हैं। यानी दो सतह, जैसे डियर फ्रेंड्स आप लोग ये देखिए, कि अगर मान लीजिए आपको कोणीय मेजरमेंट यानी कि दो सतह, देखिए आप अगर मान लीजिए एक सतह ये हो गई और एक सतह ये हो गई, अगर हमको क्या करना है मेजर में क्या करना है, इस भाग को हमको मेजर करना है, इस भाग को हम मेजर करेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा डियर फ्रेंड्स, इस भाग को मापने के लिए क्या करेंगे, सीधी सीधा तो नहीं माप सकते हैं, और इस भाग को मापने के लिए क्या करेंगे, एंगुलर यानी कोणीय माप, क्योंकि ये दो मेरा जो दो सरफेस है ये आपका क्या है, ये आपका वर्टिकल है या हॉरिजॉन्टल है यानी सीधी माप में है, और एक क्या है कोणीय माप में है। तो इसको हम मापने के लिए उस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग करेंगे, जैसे प्राय try square, bevel protractor, vernier bevel protractor, sine bar इत्यादि का प्रयोग करेंगे। ठीक डियर फ्रेंड्स, तो आशा करते हैं ये आपका एंगुलर मेजरमेंट क्लियर हुआ होगा। आगे चलते हैं, देखते हैं रेडियल। रेडियल मेजरमेंट क्या है, यानी कि रेडियल मेजरमेंट जो माप किसी जाब की, जो गोल जाब है उसकी क्या करते हैं, उत्तल यानी कन्वेक्स और अवतल कन कनकेव माने सरफेस को हम रेडियल मेजरमेंट कहते हैं। जैसे अगर मान लीजिए आपको डियर फ्रेंड्स मैं समझा दूं, जैसे आप क्या करते हैं, अगर आपने एक वृत्त लिया, वृत्त लिया और वृत्त को क्या किया, दो भागों में हमने पार्ट कर दिया, यानी आपको रेडियल मेजरमेंट समझाने का एग्जाम्पल है। जैसे आपको इस भाग को अगर मेजर करना है तो आप कैसे इस भाग को मेजर कर पाएंगे बताइए। तो हम क्या करते हैं, यानी कि रेडियल, यानी कि आप अगर ये चीज़ देख लीजिए, अगर ये भाग, अगर ये भाग को हमको मेजर करना है, ये वाले भाग को, तो हम मेजर करने के लिए क्या करेंगे, रेडियल मेजरमेंट का प्रयोग करेंगे। इसके लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग करते हैं, जैसे रेडियस गेज और प्लग गेज, रिंग गेज आदि का प्रयोग करते हैं। जैसे अगर मान लीजिए आपको सपोर्ट that dear friends, अगर एक होल चेक करना है, होल चेक करना है तो उसमें क्या करेंगे, यानी होल में हम प्लग गेज, प्लग गेज का प्रयोग करके हम क्या करेंगे, उस होल के साइज को माप सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको क्लियर हुआ होगा ये रेडियल मेजरमेंट। अब चलते हैं आगे, हम देख लेते हैं फ्लैट सरफेस, यानी कि फ्लैट यानी कि नाम से ही पता चलता है कि प्लेन यानी जो होता है आपका समतल सतह वाले मेजरमेंट के बारे में हम जानेंगे। तो चलिए आगे उसका डिफिनेशन जानते हैं। जब किसी जाब का प्लेन सरफेस की समतलता की माप मापते हैं उसे हम क्या करते हैं, फ्लैट सरफेस कहते हैं डियर फ्रेंड्स। इसको मापने के लिए प्रायः straight edge surface plate, surface gauge, dial test indicator इत्यादि का प्रयोग करते हैं। डियर फ्रेंड्स देखिए, आपको जैसे मैं बता दूं आपको, जैसे आपको मैं ये जाब का एग्जांपल दे रहा हूं, अगर आपको इस भाग को पूरी प्लेन प्लेन मापना है, जैसे ए वाला जो भाग था आपका इसके अंदरूनी वाला, अगर आपको ये पूरा प्लेन में मापना है तो क्या करेंगे आप, इस वाले भाग को हम क्या करेंगे, प्राय स्ट्रेट एज यानी सरफेस प्लेट के द्वारा हम रखकर इसका हम माप निकाल सकते हैं। यानी कि जो समतल सरफेस हो उसको मापने के लिए हम क्या करेंगे, फ्लैट सरफेस वाले मेजरमेंट का प्रयोग करेंगे। तो आशा करते हैं डियर फ्रेंड्स कि आपको चारों जो मेजरमेंट हैं measuring and measurement and measuring tool के एक क्लियर हुए होंगे। और आगे हम आपको बता देंगे कि यानी कि मेथड ऑफ मेजरमेंट यानी मापने के तरीके क्या हैं, मेजरिंग के मेथड यानी कितने प्रकार से माप ले सकते हैं। अब हम ये जाने हैं कि माप के प्रकार हैं, कितने प्रकार के होते हैं, तो एक एक करके हमने आपको बताए हैं। आगे चल के हम बताएंगे कि उसके विधि क्या हैं, नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताएंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।